Hey guys welcome to my YouTube channel Lilly all in one. मैं लिली स्वागत करती हूँ आप सभी को मेरे यूट्यूब चैनल में। चलिए आज मैं आप सभी को बताती हूँ मेरी hair care routine. आ, मतलब सर्दी में सभी का बाल बहुत ज़्यादा ही झड़ता है और मेरी भी बहुत ही ज़्यादा झड़ रहा था। तो मैं क्या मैं क्या क्या चलिए देख लीजिए वीडियो। और शायद ये अगर मैं ना कर, ना करी होती तो आज पूरी तरह से गंजी हो चुकी होती। सर में एक भी बाल नहीं होता। शुक्र है मतलब टाइम रहते ही मैं ये ये कर ली हूँ। होम रेमेडीज है तो चलिए देख लीजिए। वीडियो तो मैं बहुत पहले ही बनाई थी लेकिन एंट्रो शूट नहीं की थी इसलिए मैं अपलोड नहीं कर पाई थी। बस आप लोग भी ज़रूर ट्राई करना अगर आपके बाल झड़ रहे हैं तो। हंड्रेड परसेंट गारंटी है जो बाल झड़ना बंद हो जाता है। मतलब दो से तीन बार दो बार लगाने से ही एटी सेवेंटी एटी परसेंट बंद हो जाता है। और फ्रीजी हो जाता है बाल थोड़ी सी जो प्याज के चलते। तो प्याज के रस जो प्याज के जो रस होता है उसके चलते जो बाल थोड़ी सी फ्रीजी हो जाता है मतलब ड्राई हो जाता है, लेकिन आप सभी तेल लगा के, ऑयल लगा के मैनेज कर लेना। उतने तो आप कर ही सकते हैं। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैंने क्या किया, कैसे किया, चलिए लेट्स गो।
देखिए गाइस, मेरे बालों के लिए मैं दो प्याज ली हूँ, दो ऑनियन। आपके पास अगर रेड ऑनियन होगा तो वो अच्छा रिजल्ट देता है। और फ्रेश करी पत्ता सभी को मैं अच्छे से धो के एक ब्लेंडिंग, जो ब्लेंडिंग जार में डाल दूँगी, जो ग्राइंडिंग कर लेंगे। देखिए प्याज और ऑनियन जो करी पत्ता को देखिए मैं दोनों को अच्छे से पेस्ट कर ली हूँ और छान लूँगी, उसका जो रस निकाल लूँगी। उसके बाद एक जो हाँ कटन के मदद से यूज़ करना है इसे, ऐसे ही हाथों से नहीं करना है। ऐसे करने से क्या होता है ना, जो जड़ों तक नहीं जाता है इसलिए। और देखिए मैं विनीत को भी लगा रही हूँ। देखिए उसको भी डंड्रफ हुआ है एकदम ज़ोरों से, देखिए दिख रहा है। और इचिंग हो रहा था उसको भी, तो मैं दो बार यूज़ की, मेरी भी डंड्रफ हुई थी तो मेरी डंड्रफ सभी छूट छूट गया था। तो मैं विनीत को बोली तू भी लगा ले, तो वो भी लगा रहा था, लेकिन <laughs> वो जो प्याज का बदबू से वो परेशान हो रहा था। तो और आँख भी जल रहा ज, था उसका, जलता है जो ऑनियन का। तो मैं अच्छे से तरह से विनीत को लगा दी। फिर उसके बाद मैं जो उसको लगा देने के बाद मैं यूज़ की। बस यही जो है मतलब अच्छे से लगा लेना है जोड़ों तक और बच गया तो लेंथ में भी आप लगा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन मुझे लगता है लेंथ में लगाने से थो, बाल थोड़ी सी फ्रीजी लग, हो जाते हैं। और लगाने के बाद अच्छे से हेयर को थोड़ी सी मसाज करना है हल्के हाथों से। और गाइस बहुत ही अच्छा रिजल्ट देता है, मतलब डैंड्रफ एकदम आपके दो बार में ही एकदम गायब हो जाएगा। और आ, मतलब वीकली आप एक बार लगा सकते हैं अगर आपके जो ज़्यादा डैंड्रफ हो तो।
तो गाइस हमने लगा लिए हैं, विनीत को भी मैं लगा दी हूँ और इसे अभी दो घंटा छोड़ देंगे। मेरे पास टाइम है, आज संडे है तो मैं खाना वाना वगैरह बना लूँगी, फिर उसके बाद हेयर वॉश करूँगी और नहाऊँगी। नहा के मैं ड्राई नहीं करूँगी, बस ऐसे ही नेचुरली मैं इस बालों को सूखने दूँगी, फिर आप सभी को मैं रिजल्ट दिखाऊँगी। ये मेरा ये इस बार होके मैं ये तीन बार यूज़ की हूँ, मतलब पहले दो बार यूज़ करने के बाद मैं सोची मैं सभी सभी को बता देती हूँ, हेल्पफुल होगा। तो चलिए फिर मिलते हैं नहा धो के फ्रेश होके।
यहाँ देखिए गाइस, मैं हेयर वॉश करके आ गई हूँ। देखिए बाल बहुत शाइन कर रहा है, लेकिन मैं सीरम लगाई हूँ इसीलिए शाइन कर रहा है, लेकिन बहुत फ्रीजी लगता है अगर सीरम नहीं लगाओ तो। तो आप हल्के से ऑयल भी लगा सकते हैं। तो यही थी गाइस आज की वीडियो, आशा करती हूँ आप सभी को अच्छा लगा होगा। Thanks for watching.